नमस्कार किसान भाइयों, मैं PR Meena आपका दोस्त आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Rajasthan fayde का सौदा के ऊपर। किसान भाइयों, आज मैं आप लोगों के लिए massey farguson 1035 DI tractor के ऊपर वीडियो लेके आया हूं। ट्रैक्टर बड़ा ज़बरदस्त है, शानदार है, आप देख भी सकते हैं अपनी स्क्रीन पे। किसान भाइयों, आप सोच रहे होंगे यार जब ट्रैक्टर इतना ज़बरदस्त शानदार आपने शुरुआत में ही बता दिया है वीडियो के, तो अब इसके बारे में ही बताते रहो। हाँ, थोड़ा सब्र रखो किसान भाइयों, बता रहा हूँ, ट्रैक्टर के बारे में ही बताऊँगा। आज की वीडियो में सारी जानकारी आपको इसी ट्रैक्टर की दूंगा। लेकिन किसान भाइयों, वीडियो में आगे बढ़ें और जिसके ऊपर बात करें ट्रैक्टर के, उससे पहले यार आप एक बार वीडियो को लाइक कर लो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को भी दबा लो, जिससे कि जब भी वीडियो लाऊं तो उसका नोटिफिकेशन आप लोगों के पास पहुंचता रहे। तो किसान भाइयों, बात कर लेते हैं यार इस ट्रैक्टर के मॉडल के बारे में। तो किसान भाइयों, ये जो ट्रैक्टर है इसका मॉडल आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो 2005 मॉडल ये ट्रैक्टर है, लिख के भी बता देता हूँ आप लोगों को यार, 2005 मॉडल ये ट्रैक्टर है, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो 2005 मॉडल तो ये ट्रैक्टर है किसान भाइयों। ट्रैक्टर बड़ा ज़बरदस्त है, शानदार है, आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे। किसान भाइयों, ट्रैक्टर के टायरों से हम शुरुआत कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप इसकी रिम देख सकते हैं, रिम के तो कलर हो रखा है, साफ साफ नज़र आ रहा है। साथ ही इसके टायर हैं जो नए हैं, तो चारों टायर है इसमें नए डलाए गए हैं, अभी हाल फिलहाल ही डलाए गए हैं, महीने भर पहले ही इसमें अभी चारों टायर नए डलवाए गए हैं। तो है ना ज़बरदस्त ट्रैक्टर, आप भी मान रहे हो ना किसान भाइयों, क्योंकि चारों टायर नए हैं, ट्रैक्टर की रिमों के कलर हो चुका है, तो कलर होने से तो इनकी जो जंग वगैरह लगती है वो नहीं लगेगी, ये सेफ्टी हो जाएगी। साथ ही आपको बताऊं किसान भाइयों, ट्रैक्टर को खोल के हम आपको दिखाएंगे, जैसे बोनट खोल रखा है, खोलने के बाद में आपको यहाँ पे साफ साफ नज़र आ जाएगा। इसके इंजन के बारे में बात कर लेते हैं किसान भाइयों। जो इसका इंजन है लगभग 6 महीने पहले किसान भाई ने अभी नया करवा दिया गया है, तो इसका इंजन भी नया है, चारों टायर नए हैं, इंजन नया है, तो ज़बरदस्त हुआ ना ट्रैक्टर, क्योंकि आपको 1 रुपया लगवाने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी किसान भाइयों। जब आप इसको लेके जाओगे तो इसको ले जाके सीधा खेत में चलाने का काम करोगे आप, क्योंकि इसमें 1 रुपया लगवाने की आपको आवश्यकता नहीं है। किसान भाइयों, यहाँ पे मैं आपको बता दूँ इसके नंबर कहाँ के हैं, तो RJ 21 में आपको ये ट्रैक्टर मिलेगा। अब नागौर नंबरों में ये ट्रैक्टर आपको मिल जाएगा RJ 21 में। दूसरा फ़ायदा आपको ये हो जाएगा किसान भाइयों इस ट्रैक्टर को खरीदने का कि इसकी जो RC है वो पूरी कंप्लीट है, मतलब रिन्यू हो चुकी है, इसको आपको करवाने की आवश्यकता नहीं है। 25 तक इसकी RC है जो कंप्लीट है। अब 2025 तक की इसके डॉक्यूमेंट्स पूरे कंप्लीट है, किसी प्रकार का मतलब डॉक्यूमेंट्स का खर्चा नहीं है इसके अंदर। तो आपके सीधे सीधे 10-20 हज़ार तो ये बच गए आपके, क्योंकि अगर आप बिना डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट वाला ट्रैक्टर लोगे तो उसमें आपको डॉक्यूमेंट्स भी कंप्लीट करवाने पड़ेंगे, तो वो खर्चा आपका यहाँ पे बच गया है किसान भाइयों। अब रही बात ये कि ये ट्रैक्टर आपको मिलेगा कहाँ पे, ये भी तो बात है ना, कहाँ पे आपको ये ट्रैक्टर मिलेगा, कैसा है। तो ये ट्रैक्टर जयपुर के कालवाड़ रोड के पास में आपको ये ट्रैक्टर मिल जाएगा। किसान भाई के नंबर आपको मैं बता दूंगा, तो किसान भाई के नंबर भी आगे वीडियो में बताऊंगा। उससे पहले आप एक बार वीडियो को लाइक कर लो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को दबा लो, साथ ही वीडियो को शेयर भी करो यार।
किसान भाइयों, वीडियो को शेयर भी किया करो जिससे कि जानकारी अधिक से अधिक किसानों तक पहुंच सके और जिस भी किसान भाई को ज़रूरत होगी वो इसको खरीद सके। और जिस किसान भाई को बेचना है वो हमसे संपर्क कर ले और जिस किसान भाई को खरीदना है वो भी हमसे संपर्क कर सकता है। अगर आपके पास भी कोई कृषि यंत्र है और उसे आप बेचना चाहते हैं तब भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। साथ ही अगर आपको कोई कृषि यंत्र खरीदना है तब भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। तो आप हमसे दोनों तरह के कस्टमर हमारे जो हमसे संपर्क कर सकते हैं। आप लोगों की जो भी जैसे कोई बेचना चाहता है तो उनकी कृषि यंत्र बिक जाएगा और जो खरीदना चाहता है उनको कृषि यंत्र मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पंप की तरफ से ट्रैक्टर की जो बोनट का कलर है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। बोनट का कलर एकदम ओके है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसको पंप की तरफ से ट्रैक्टर को, ट्रैक्टर पूरा कंप्लीट है, ओके है। और यहाँ पे आप देख लीजिए दूसरी तरफ से, तो काफ़ी बढ़िया और साफ़ सुथरा ये ट्रैक्टर है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे आप देख लीजिए पंप की तरफ से कहीं पे टूट फाट नहीं है, वेल्डिंग नहीं है। जैसा किसान भाई ने हमें बताया है कि 1 रुपये की इस ट्रैक्टर के अंदर लागत नहीं है। बढ़िया साफ़ सुथरा और एकदम बढ़िया कंडीशन का ट्रैक्टर है। पीछे से लेंके वगैरह आप यहाँ पे देख सकते हैं किस तरह की लेंकों में आपको ये ट्रैक्टर मिलेगा किसान भाइयों। लेंके भी एकदम ओके है, कहीं पे टूट फाट नहीं है लेंकों के अंदर, साफ़ सुथरी लेंके हैं और इस तरीके के हुक्म आपको ये ट्रैक्टर मिल जाएगा। तो किसान भाइयों, अब मैं आपको जो किसान भाई है उनके नंबर बता देता हूँ, तो आप उनके नंबर नोट कर सकते हैं। 9672 9672 76 99 98 उनके नंबर है। इन नंबरों पे आप संपर्क कर सकते हैं। और वापस एक बार रिपीट कर देता हूँ, वापस लिख लीजिए आप 9672 76 99 98 उनके नंबर है। इन नंबरों पे आप संपर्क कर सकते हैं और उनसे अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इस ट्रैक्टर की कीमत के बारे में। तो किसान भाई, जो ट्रैक्टर की कीमत किसान भाई मांग रहे हैं वो मांग रहे हैं 2,60,000 रुपये। 2,60,000 रुपये वो इस ट्रैक्टर की कीमत मांग रहे हैं। हो सकते हैं थोड़े बहुत कम हो जाएँ तो आप उनसे बात कर लेना। तो किसान भाई, चारों टायर नए हैं, इंजन नया है, कलर देख लीजिए आप, रिम के कलर हो रखा है, बोनट के भी जहाँ तक मुझे नज़र आ रहा है मेरे हिसाब से इसके कलर हो रखा है। और अधिक जानकारी के लिए आप किसान भाई से संपर्क कर लेना। पूरा ट्रैक्टर एकदम ओके कंडीशन का है, 1 रुपये की लागत है नहीं। तो आप किसान भाई से ज़रूर संपर्क करें और अगर आपको भी ऐसे वीडियो बनवाने हैं तब भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक और ऐसी जानकारी के साथ, तब तक आप हमें दीजिए आज्ञा। जय हिंद।